Selected. 17 20. Record. Button. 0001.
पिछले कई दिनों से सुन रहा हूँ एंड्रॉयड 11 में अपडेट करने के बाद बड़ी सारी दिक्कतें हैं। हालाँकि आजकल इस तरह की चर्चाएँ थोड़ी कम हो रही हैं, लेकिन फिर भी एंड्रॉयड 11 में अपडेट करने के बाद परिवर्तन तो हुए हैं, बहुत सारे हुए हैं। और उन परिवर्तनों के बारे में मैं क्या सोचता हूँ, क्या अच्छे बदलाव हुए हैं और कौन से बदलाव अच्छे नहीं हैं, और ख़ासकर सैमसंग का फ़ोन इस्तेमाल करने वाले लोगों को कौन सी दिक्कतें आ रही हैं, तो ये सब चर्चा करने की कोशिश करूँगा आज mobile accessibility workshop part 62 लेकर के हाजिर हूँ। मैं संदीप कुमार त्रिवेदी और आप हैं recording club YouTube चैनल पर।
Home button. Navigation bar.
दोस्तों,
Selected. 17. Record. 0116. Home button.
मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है 11 नवंबर 2019 को जब इस वर्कशॉप को मैंने शुरू किया था तो बहुत मन लगा करके, बहुत ऊर्जा से,
One UI home. Home and pager. Full. Out of phone battery 91%. Phone signal full. Battery 91%. 6:55 p.m.
बहुत ही प्लानिंग के साथ इसको शुरू किया था।
6:56 p.m.
लेकिन सच्चाई ये है कि <laughs> सच्चाई जो है वो सब आपके सामने है।
Home button. Navigation bar.
एक तो पिछले कई महीनों से मैं इस पर काम नहीं कर पाया, मेरी गलती है। और लगभग आधे भाग इस वर्कशॉप के बाकी लोगों ने तैयार किए हैं। वो भी ज़रूरी था क्योंकि हमारी वर्कशॉप का उद्देश्य ये है कि हमारे साथियों को ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिले और अलग-अलग लोगों से सीखने को मिले। एक ही एक व्यक्ति का नॉलेज जो है वो कंप्लीट नहीं हो सकता है। और मैं तो खैर अपने आप को इस रूप में कहीं मानता ही नहीं हूँ। मुझे मालूम है बहुत सारे लोगों को मज़ा आएगा इस बात की आलोचना करने में भी कि ये देखो भाई इतने सारे लोग थे, ये भी एक आ गया एंड्रॉयड 11 पर अपना व्याख्यान, अपना लेक्चर देने के लिए। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, मेरा उद्देश्य जिनको कुछ आता है उनको कुछ सिखाने का तो कतई है ही नहीं। मेरा उद्देश्य तो उनके लिए है, उनको कुछ बताने का है जो थोड़ा सा एंड्रॉयड को कम समझते हैं या कम जानते हैं या जो इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं उसकी बारीकियों पर इतनी चर्चा नहीं कर पाते हैं। तो कुल मिलाकर के जो अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ व्यक्ति है उसके लिए मैं काम करता हूँ और करता रहूँगा। दोस्तों बता दूँ, मेरे पास तो फ़ोन है सैमसंग एम थर्टी एस। हालांकि बहुत सारे लोगों को इस बात से भी परेशानी है, लिटरली परेशानी है। पिछले दिनों तो आपको जान कर के आश्चर्य होगा कि कुछ ना समझ लोगों ने यहाँ तक बोल दिया कि सैमसंग जो है वो मुझे पैसे देता है। <laughs> लेकिन जिन्होंने ध्यान से सुना ही नहीं है, जिन्होंने पुराने वीडियोस को चेक ही नहीं किया, उनसे और क्या उम्मीद कर सकते हैं। यहाँ इस वर्कशॉप में हमने केवल और केवल सिखाने पर ज़ोर दिया, केवल और केवल बताने पर ज़ोर दिया। ये उद्देश्य नहीं था हमारा कि भाई ये फ़ोन लो, वो फ़ोन लो, इस फ़ोन में ये खासियत है, वो है, ये है, वो आपका काम है। हमें कोई पूछेगा तो हम तो अपने नॉलेज के हिसाब से सजेस्ट करेंगे, और जो हमें नहीं पूछेगा उसको हम ज़बरदस्ती थोपने वाले भी नहीं हैं। लेकिन मैं हमेशा से ही मान करके चलता हूँ कि हमारे पास जो कुछ है वो दूसरों के काम आना चाहिए, न कि हमें उसके ऊपर घमंड करना चाहिए।
Call. Send message. Random. Incoming call.
तो
Ashok DL School.
एक कॉल आ रहा है
Nine Ashok DL School. Mobile. 9190. Edge panels. Send message. Rack. Answer. Double tap. Decline. Double tap.
जिसको मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया है।
One UI home. Pro. My files. Skype. Twitter.
और ये कॉल तो आते रहेंगे, खैर कोई बात नहीं, टाइम ही बड़ा अच्छा है, ऐसा है कि लगभग सात बज रहे हैं शाम के, तो कॉल आना लाजमी है।
Zoom.
पहले हम ज़रा इस एलोकेंट्स को ठीक कर लें
Talkback menu. Actions and list. Read from text. Copy last utterance to clipboard. Read actions. Talkback menu. Out of list.
और
Screen show screen. Talkback settings. Text to speech settings. Talkback settings.
चूँकि बात Android 11 की हो रही है तो काफ़ी चीज़ें बदल भी गई हैं।
Text to speech settings. Text to speech. Navigate up button out of Prefer engine. Auto TTS 106. Prefer engine. Ashok DL School. Mobile. Incoming call.
फिर से Call,
Decline. Send message. Button. Decline. Button.
फिर से मैंने काट दिया है।
Check. Radio button. Auto. Not check. Radio check. Not check. Radio. Not check. Radio button. ETI Eloquence TTS 506. Attention. This. Cancel button. OK button. Using ETI Eloquence TTS. Prefer engine. Check. Radio button. ETI Eloquence.
अब इसकी Speed ज़रा कम कर देते हैं।
Back button. Prefer engine. ETI Eloquence TTS 106. List. 6 items. Set prefer engine. ETI Eloquence TTS. Language. English. Prefer engine. ETI Eloquence TTS 106. Settings. ETI Eloquence TTS. ETI. Using ETI Eloquence text to speech. Language. English United States. Speed 60 pitch. Low. High. 506. 20 play. Button. Disabled. 606. Language. Prefer engine. ETI Eloquence TT. Settings. Language. English United Settings. One. ETI. ETI, ETI Eloquence is not the default TTS on your go button. Yes button. ETI Eloquence TTS settings. Pitch. Four speech rate. Four ETI Eloquence TTS speech rate. Speech rate. Four speech rate. Four ETI Eloquence TTS speech rate over application speech rate. Check. Check box. Speech rate. Speed. 30. 40. 20 20. 15 normal. ETI Eloquence TTS set.
चलिए Speed कम कर दी है मैंने।
Force function mode function for speech rate for function front back.
Back. Button. Out. Punctuation.
पंद्रह पे
Back.
बैक आ जाते हैं।
Text. Back. One. E- B. One notification.
अच्छा दोस्तों, एक तो बात ऐसी है <clears throat> कि एलोकेंट्स जो है उसका मैं क्रैक वर्जन यूज़ कर रहा हूँ अभी भी, लेकिन वोकलाइज़र मैंने ख़रीद रखा है और ऑटो टी टी एस भी मैंने ख़रीद रखा है। अब मैंने पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को अपने एंड्रॉयड फ़ोन को अपडेट किया Android 11 में। उससे पहले जब इधर उधर चर्चाएँ चल रही थी तो मैंने भी सुना यार पता नहीं क्या मुसीबत है, पता नहीं कितनी दिक्कतें आएंगी, अपडेट भी बार बार नोटिफिकेशन भी आ रहा था। तो जब अपडेट किया तो क्या किया मैंने कि गूगल टी टी एस पे स्विच कर लिया। पता नहीं मैंने कहा बाद में कहीं ऐसा नहीं हो दिक्कत आ जाए और बंद हो जाए कुछ हो जाए, तो थोड़ी भी देर के लिए परेशान क्यों हुआ जाए। बहरहाल अपडेट हुआ और गूगल टी टी एस चलता रहा। उसके बाद में मैंने कोशिश की कि ऑटो टी टी एस को चलाया जाए, एलोकेंट्स को चलाया जाए। ऑटो टी टी एस पे स्विच किया, कुछ नहीं बोला, तो मैं समझ गया कि कुछ गड़बड़ है। लेकिन ये कोई नई बात नहीं है, जब भी हम अपडेट करते हैं इस तरह की चीज़ें होती हैं। होता क्या है कि ऑटो टी टी एस को ओपन करें, ओपन करने के बाद अपने टी टी एस सेट कर लें हिंदी और इंग्लिश के लिए, आ, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं। जैसे हिंदी में मैं वोकलाइज़र का नील वॉइस यूज़ करता हूँ और इंग्लिश के लिए एलोकेंट्स यूज़ करता हूँ। कर दिए, फिर भी नहीं चलता है वो। तो आपको उसके बाद में फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना चाहिए और रीस्टार्ट करने के बाद में फिर ऑटो टी टी एस पे स्विच करें आप तो चल जाएगा। अब ये तो आप हर जगह से सुन ही रहे हैं कि भाई टॉक बैक में ऐसा हो गया वैसा हो गया, लेकिन मैं तो बस प्रैक्टिकली बताऊंगा कि मुझे क्या-क्या दिक्कतें आई और मैं इन जो चेंजेस हुए हैं उन चेंजेस को लेकर के क्या सोचता हूँ। तो ये जो परिवर्तन हुए उसके बाद सबसे पहली जो मेरी नज़र पड़ी जिस बात पर, वहाँ से शुरू करते हैं, वो है फ़ोन में जाते हैं हम।
Phone. Out of pager.
फ़ोन ऐप में गए, ये तो आप सब जानते ही हैं जिन्होंने पुराने Workshop के वीडियोस को सुना है।
Phone. Search. Button.
मैं सेट करके रखता हूँ आइकन्स को निश्चित जगहों पर। अब यहाँ पर
Selected. Recent tab. Phone. To the outgoing call. Recording Club PCT. 620. Missed call. 91206310093 607 PM. 4 of 103.
समझ गए आप? नहीं समझे।
Out missed incoming call.
Miss call 9120.
यानी बैक आ जाते हैं, मैं समझाता हूँ।
Back button out of One UI home.
पहले जब हम फ़ोन बुक में जाते थे तो हमें आ, सेटिंग में जा कर के अगर मिस कॉल देखने अलग से तो मिस कॉल पे क्लिक करना होता था, शो कॉल्स में जाके।
Phone.
आउटगोइंग देखनी है तो आउटगोइंग में रिजेक्टेड कॉल देखते हैं, ऑल कॉल देखने हैं तो all call, by default all calls रहता है। लेकिन अभी इस अपडेट के होने के बाद क्या हो रहा है कि जो भी कॉल, चाहे हमारे पास कोई फ़ोन आया है तो उस पर वो इनकमिंग बोल रहा है खुद ही, अगर हमने कॉल किया है तो आउटगोइंग बोल रहा है, अगर कोई फ़ोन रिजेक्ट किया है तो वो रिजेक्टेड बोलेगा, और अगर कोई मिस कॉल है तो यानी अलग से उस ऑप्शन में जाने की ज़रूरत नहीं है, जो कि मेरे हिसाब से अच्छी बात है। हाँ, मैं साथ साथ ये भी बताता जाऊंगा कि क्या अच्छा है क्या बुरा है मेरी समझ से। आप अपनी अपनी सुविधा अनुसार उसको देख सकते हैं। तो ये तो रहा पहला बड़ा परिवर्तन। इसके बाद में दोस्तों ये जो आ, हम लोग इसमें जाते थे, लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू में जाते थे हम, दो होते थे, ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू और लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू। आप जानते हैं कि एक एल बनाने से तो एक ग्लोबल खुलता था और ऊपर की तरफ उल्टा एल बनाने से लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू। अब उस लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू में कुछ चीज़ें होती थी, जैसे आपका लिंक्स देखने हैं या आ, जो हेडिंग्स हैं वो देखनी थी, या फिर आ, ये
Speech rate. Spoken characters. Words. Paragraph. Controls.
कंट्रोल्स, कंट्रोल्स देखने थे। तो ये सारी चीज़ें एक फिंगर आप डाउन करते तो चेंज होती, एक फिंगर अप करते तो चेंज होती थी। कुल मिलाकर के ये जो लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू के जो जितने भी फंक्शंस थे वो, अब यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में परिवर्तन हुआ है मेरी नज़र में, क्योंकि मेरे लिए बहुत उपयोगी थे ये चीज़ें। जब भी कोई टेक्स्ट पढ़ना होता था तो हम एक फिंगर से उसको ऊपर नीचे करके, लेकिन अब इस काम को आपको तीन फिंगर से करना पड़ रहा है, जो कि एक तरह से आपका काम बढ़ाने वाला है, हेडेक बढ़ाने वाला मामला है। अब देखिए कैसे तीन फिंगर स्क्रीन पर रखें आप, थोड़ी-थोड़ी दूरी पर, बीच में एक-एक फिंगर का गैप रखें।
App screen. Page 1 of 5. Selected. Back. Home screen.
जी, तो देखिए
Bay. 1 notification.
Links.
ये लिंक्स आ गया,
Speech rate.
speech rate,
Spoken language.
spoken language, characters, words, paragraphs, controls.
Characters. Words. Paragraphs. Controls. Links. Speech rate.
अब इसमें एक तो ये स्पीच रेट जो ऐड किया है ये अच्छी बात है, ठीक है, और
Spoken language.
इसका मेरे लिए बहुत कोई यूज़ है नहीं।
Characters.
अब ये कैरेक्टर, वर्ड और हेडिंग, सॉरी पैराग्राफ, इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती थी। तो अब ये तीन तीन फिंगर से करना एक तो परेशानी की बात है, ये मेरे को ठीक नहीं लगा। अब ये शायद हो सकता है सैमसंग की प्रॉब्लम हो, हो सकता है बाकी फ़ोन्स में ऐसा ना हो, क्योंकि ऐसा मैंने कहीं कुछ थोड़ी सी शायद ऐसी कोई चर्चा सुनी थी। तो भाई सैमसंग वालों के लिए तो एक बड़ी मुसीबत है। एक बात और जो एलोकेंट्स को यूज़ करने के बाद आ रही है, अगर आप एलोकेंट्स यूज़ नहीं करते हैं, ध्यान देना, तब तो वो दिक्कत नहीं है। वो ये कि बाय डिफ़ॉल्ट ये डिफ़ॉल्ट पर रहता था जो हमारा कर्सर है वो, लेकिन यहाँ पर डिफ़ॉल्ट आपको मिल ही नहीं रहा है। देखिए सुनिएगा, words,
Words. App screen. Page 1 of select back. Home screen. Paragraphs.
paragraph, controls, links, speech rate, spoken language, characters, आ गए वापस।
Controls. Links. Speech rate. Spoken language. Characters.
कहीं भी डिफ़ॉल्ट है नहीं। लेकिन मैंने ये भी प्रयोग करके देखा, जब मैंने एलोकेंट्स की जगह कुछ और टी टी एस यूज़ किया, चाहे सैमसंग टी टी एस या फिर गूगल टी टी एस, तो आप इसको इस्तेमाल कर पा रहे हैं, यानी वहाँ पर डिफ़ॉल्ट मिलता है। तो ये एक तो एलोकेंट्स यूज़ करने वालों को दिक्कत है, खासकर सैमसंग के फ़ोन्स में, और चूँकि वो भी एलोकेंट्स जो क्रैक यूज़ कर रहे हैं। हालांकि कई जगह ये भी सुना था मैंने कि जो एलोकेंट्स जिन्होंने परचेज़ कर रखा है उन्हें भी दिक्कतें आ रही हैं, तो क्योंकि वैसे भी वो प्ले स्टोर से तो हटा ही दिया था, उसके अपडेट्स मिलना बंद हो ही गए थे। तो कुल मिलाकर के ये परेशानियां हैं, और मुझे कैरेक्टर्स वगैरह की बहुत ज़रूरत पड़ती है टेक्स्ट पढ़ने में, तो उसको तीन तीन फिंगर से ऊपर नीचे करना, फिर एक फिंगर जो है वो
Capital B. A.
अब एक फिंगर को जो पहले हम चेंज कर लेते थे, अब अप डाउन करके आप उसको सुनने के लिए यूज़ करते हैं।
Alpha.
यानी आपने कैरेक्टर सिलेक्ट कर लिया, उसको सुनना है तो एक फिंगर को आप या डाउन करेंगे आप। तो ये एक मुझे लगता है कि बेकार चेंज हुआ है, जो कि नहीं होना चाहिए। तीन फिंगर्स इतना मतलब लेंदी करना और ऊपर से अब हाँ, एक बात जो यहाँ पर बीच में मुझे याद आई थी सैमसंग वालों के लिए ख़ासकर, तो एक ये बहुत बड़ी समस्या जो हुई है वो ये कि गूगल प्ले स्टोर से टॉकबैक को सपोर्ट हटा लिया गया है सैमसंग वालों के लिए, और इसको उनका जो सैमसंग स्टोर जो होता है क्या बोलते हैं उसको, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ अभी, वो अभी देख लेंगे, याद आ जाएगा। तो वहाँ पर ये टॉकबैक मिलता है, मतलब सैमसंग का अपना जो ऐप स्टोर है वहाँ से ये मिलता है। तो ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई चीज़, मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ, ये गलत है। इसको ये गूगल प्ले स्टोर में ही मिलना चाहिए। तो ये कुछ एक चीज़ें ऐसी हैं। इसके अलावा छोटी-छोटी चीज़ें कुछ जो हैं, जो मैं बताऊं आपको कि बहुत सारी जगह पर एक बार क्लिक करने से वो काम नहीं करता है। जैसे आपने कुछ खोलना है, मैं प्रैक्टिकली तो अभी नहीं बता पाऊँगा, लेकिन हाँ ठीक है, फिर भी मतलब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो एक बार में वो क्लिक नहीं हो पाती हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा बेकार बात है ये। अब एक जो बहुत सबसे ज़्यादा बेकार जो लोगों को लगी है चीज़, व्हाट्सअप में आप वॉइस मैसेज रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वॉइस मैसेज रिकॉर्ड, हालांकि मैं आज इस वीडियो में आपको उसका भी बताऊंगा।
WhatsApp.
WhatsApp में गए और
WhatsApp. Rec- 7:01 p.m. Manalgi, comma 022.
कहीं भी
Recording Club 2 6:37. Recording Club.
ये एक चैट में मैं गया और यहाँ पे
WhatsApp. Voice note. Re-
ये, तो ये बड़ी
Type. Voice note recorder. Back.
बेकार चीज़ है, ये नहीं होना चाहिए।
Interrupted voice message save. Back. One UI.
अब
B. One notification. Home. Button. Out of pager.
कुछ एक चेंजेस हैं इस तरह के।
Navigation bar.
अच्छा, मेरे लिए देखिए एक और नुकसानदायक बात हुई जो पता नहीं सैमसंग के फ़ोन में हो रही है या पर्टिकुलर मेरे फ़ोन में है, I can't say.
Call. Kiran Kumar Chan. Mobile. 9 February. Most recent. Edge panel. Kiran Kumar Chandigarh. Mobile. Kiran Kumar. Incoming. Decline. Double tap to dec.
तो <clears throat> एक जो समस्या मेरे फ़ोन में हो रही है कि मैंने फिंगरप्रिंट में नोटिफिकेशन सेट कर रखा है, नोटिफिकेशन खोला, डाउन किया तो ठीक है, फिंगरप्रिंट स्कैनर में।
One UI home. B. One notification. And pager. Notification shade. 7:11 p.m. Casting.
अब दो बार डाउन करूँगा तो क्विक नोटिफिकेशन खुल जाएगा, ठीक है।
Volt. LTE. Phone signal full. Battery 90%. Tuesday, March 2nd. Out of pager.
अब लेकिन यहाँ पर दोस्तों
Select selected. Button. Power selected.
Do not disturb मुझे कहीं नहीं मिल रहा है, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट होता है।
Button. Blue light. Filter. Button list selected. But selected.
कई बार जब आप क्लास ले रहे हैं, आप नहीं चाहते हैं फ़ोन कॉल्स आपके बजें, या इवन वाइब्रेशन, हालांकि मैं तो वैसे भी वाइब्रेशन पे रखता हूँ, लेकिन वाइब्रेशन भी हो ऐसा भी कई बार आप नहीं चाहते हैं,
Button. Blue light. Selected. So selected. Button. Select. Selected. Button. Mobile. Ah, select. Select. Ah, selected.
लेकिन मुझे do not disturb कहीं नहीं मिल रहा है इसमें।
Ah, select. Media. Out of pager.
अब अंदर मैं सेटिंग में जाऊंगा तो हो सकता है मिल जाए, लेकिन ये एक बड़ी समस्या हुई है मेरे लिए।
Back. Button. Navigation. Back.
मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा अगर आपको कहीं मिलता हो तो।
Note 7 A silent. Note. Collect down notifications.
Patch silent notification.
या आपको इसका कोई ऑप्शन मालूम हो तो मुझे बताइएगा।
Back. Base B one page messages.
मैं चाहूँगा कि मुझे इसका ऑप्शन, लेकिन नोटिफिकेशन में अंदर तो खैर मैं देख लूँगा, सेटिंग में तो है ही, लेकिन यहाँ मिलना चाहिए ना, प्रॉब्लम ये है। तो वही बात है, जब आप जो चीज़ें आपके लिए जिनको आप यूज़ करते हो उन चीज़ों में अगर परेशानी आ जाए तो अच्छा नहीं लगता, फिर मतलब तकलीफ़ होती है। वही सब मेरे साथ भी हो रहा है। अब कुछ और चीज़ें याद आएंगी तो मैं उसमें बताता हूँ आपको, लेकिन फ़िलहाल अब हम टॉकबैक में चलते हैं सीधा। और चूँकि मेजर चेंजेस जो हैं वो टॉकबैक में हुए हैं, हालांकि आपको बताऊं मैं
Zoom my Skype. Notific airplane set open settings button.
छोटे-छोटे चेंजेस कुछ और भी हैं, जैसे अभी एक याद आ रहा है मुझे।
Set sound note display brightness blue light.
सेटिंग में गए, सॉरी, सेटिंग में गए आप,
Soft digital web user access general accessibility
accessibility में गए,
access hearing enhancement with talkback 3 of 14.
talk back पहले जो
It's about accessible installed services 7 services 11 of 14.
इंस्टॉल सर्विसेज में मिलता था वो बाहर ही मिल रहा है, हम्म? जहाँ
Talkback 3 of 14 recommended for you using one function 1 of 14.
मतलब even voice assistant भी पहले जो है वो किसी फंक्शन, अच्छा हाँ वॉइस असिस्टेंट जो है टॉक बैक सैमसंग वालों ने बंद कर दिया है
Visit hearing enhanced interaction and dexterity hearing enhanced visibility enhancements 4 of 14.
ये।
Visibility high high con colors and cl- high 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 highlight but color inversion. Back.
तो खैर यहाँ से बाहर आते हैं।
Accessibility. Back. Setting. Back. But one UI home. Skype and pager.
बहुत दिनों बाद accessibility Workshop कर रहा हूँ दोस्तों, बड़ा अजीब भी लग रहा है, दुख भी हो रहा है। चाहता तो बहुत कुछ करना था। जब मैंने लास्ट जो फ्लिपकार्ट वाला एक बनाया था अपना, तब भी बड़ा मैंने उत्साह से उसको आई थिंक अक्टूबर में शायद बनाया होगा, लेकिन उसके बाद से भी देखिए चार महीने बीत गए। खैर अगर फिर से आप लोग चाहते हैं कि सीरीज़ को जारी रखा जाए, हालांकि मेरे को ये बात बोलनी नहीं चाहिए क्योंकि मुझे मालूम है आप लोग चाहते हैं। अरे यार ये जो हमारी प्लेलिस्ट है मोबाइल accessibility Workshop की, ये
Amber. F battery 9
तेरह सौ से भी ज़्यादा बार, मतलब
4 phone sig battery 7:15 p.m.
तेरह सौ से भी ज़्यादा बार ये शेयर हो गई है यार। कोई प्लेलिस्ट इतनी शेयर हो जाए, बड़ा आश्चर्य का। देखिए एक सिंगल वीडियो तो शेयर हो सकता है, उस पर तो इतने व्यूज़ मिल सकते हैं, लेकिन पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप लोग शेयर करते हैं, that means कि कहीं ना कहीं ये जो हमारा उद्देश्य था कि हम अंतिम पंक्ति में बैठे हुए व्यक्ति तक पहुँचे, उसमें हमें सफलता मिली है और आप लोगों को ये Workshop अच्छी लगी है, ये मैं मानकर, हालांकि सारी अच्छी नहीं लगी होगी, सारा कुछ अच्छा होता भी नहीं है, और कुछ लोगों को तो बड़ा बचकाना भी लगा होगा, लेकिन लगा हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है <clears throat> क्योंकि आ, हमारा इस पर ज़ोर नहीं है कि कौन क्या सोचता है, हमारा ज़ोर सिर्फ खुद पर हो सकता है कि हम खुद क्या कर सकते हैं। तो आज बड़ी मेहनत से बहुत दिनों तक सोचने के बाद इस वर्कशॉप को बना रहा हूँ।
7:16 p.m. Home button navigation bar.
जिस दिन पंद्रह तारीख को अपडेट किया था तभी सोच रहा था मैं कि मैं ये बनाऊँ, लेकिन पंद्रह दिन लग गए फिर भी, आ, वही हिम्मत को जुटाते जुटाते। तो हाँ, आप लोग कमेंट करिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर अच्छा लगे तो। आ, तो मैं ये कह रहा था कि टॉक बैक मैं ओपन करूं, उसमें भी एक चीज़ बतानी है कि जब हम एल बना करके ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू खोलते थे या उल्टा एल बना करके लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू, लेकिन अभी दोनों ही परिस्थितियों में दोनों ही तरफ से एक ऑप्शन खुलता है
Zoom Bay 1 notification. Talkback menu.
और जिसको बोलते हैं टॉक बैक मेन्यू।
Actions and list.
सीधा सा क्या बोलते हैं, अब इस टॉक बैक मेन्यू में ये पूरा ही चेंज हो गया, ये ना तो ग्लोबल है ना लोकल है, ये सब कुछ काफ़ी चीज़ें इसमें बदल गई हैं। देखिए
Talk read from talkback menu out of list. Actions and list.
सबसे ऊपर है actions,
Read copy read from next item.
read from next item,
Actions. Talkback menu. Action. Read from next copy last utterance to clipboard.
<clears throat> copy last utterance जो कॉपी हम करते थे, स्पोकन लैंग्वेज जो उसमें सब चीज़ें जो आ रही थी, स्क्रीन सर्च पहले भी आता।
Spoken language. Screen search. Show screen.
अब ये जो है डिम स्क्रीन होता था यहाँ पर, और अब ये हो गया है शो स्क्रीन, या आ, उसका नाम कुछ अलग हो गया था मतलब, लेकिन यहाँ पर ये चेंज है।
Talkback settings.
और talk back setting, text to speech setting पहले भी होता था, कैंसल, लैंग्वेज वैंग्वेज सब यहाँ से हट गया क्योंकि वो वहाँ पर दे दिया।
Text to speech settings. Cancel button out of list. Text to speech talkback settings.
अब सीधा अपन टॉक बैक सेटिंग में जाते हैं
Talkback settings.
<clears throat> क्योंकि यहाँ से काफ़ी चीज़ें और क्लेरिफाई होंगी कि भाई वास्तव में हुआ क्या है।
Navigate up button out of list.
वो तो इस टॉक बैक सेटिंग को देखने पर ही आपको समझ में आएंगी चीज़ें। बहरहाल ये ठीक है, इजी है कि भाई आ, ये टॉक बैक मेन्यू करके इन्होंने, लेकिन अब ये दो दो उसके लिए अलग से जेस्चर्स देना कोई बड़ी समझदारी वाली बात नहीं है।
Audio head new features in talkback 1 of 25.
पहला ऑप्शन है
Audio heading 2 of 25. New features in talkback 1 of 25.
new for features in talk back, इसको देखें क्लिक होता है क्या? हुआ।
Talkback tutorial. Well, part 1 of you will get new easier gestures, simpler menus, net back.
अच्छा यहाँ से okay, ये तो आपको एक तरह से ट्यूटोरियल बता रहा है।
Talkback settings. New feature audio heading 2 of 20 text to speech set audio heading 2 of 20
दूसरे में ऑडियो, ऑडियो देखें ओपन होता है क्या? नहीं होगा।
text audio head Two of text to speech settings.
ये तो हेडिंग है।
3 of 25.
Text to speech setting तो सेम वैसा ही है जैसा था अभी।
Verbosity 4 of 25.
वर्बोसिटी भी पहले वाला ही है मामला,
Speak passwords.
पहले भी हुआ करता।
Passwords always spoken. On. Switch.
ये स्पीक passwords यानी जहाँ भी आप पासवर्ड टाइप करते हैं वो बोल करके बताए, ये तो अच्छा ऑप्शन है, पहले भी था ज़रूरी।
5 of 25. Sound feedback. On.
Sound feedback, अच्छा अब इस साउंड फीडबैक की एक कहानी है कि जो अभी व्हाट्सअप में आपको बताया था ना हमने कि एक बीप की आवाज़ आ रही है, आप अगर इस साउंड फीडबैक को ऑफ कर देते हैं तो वो आवाज़ नहीं आएगी।
Switch. 6 of 25.
लेकिन अब उसका क्या करें, मेरे जैसे बंदे को तो साउंड फीडबैक चाहिए होता है। कुछ लोगों को वाइब्रेशन फीडबैक पसंद होता है, कुछ लोगों को साउंड फीडबैक पसंद होता है। मुझे साउंड फीडबैक पसंद है। और हाँ, इस साउंड फीडबैक से एक बात और याद आई कि पहले जब हम वीडियो या फ़ोटो कुछ भी डाउनलोड करते थे तो वीडियो के मामले में तो खासकर ये बोलता था प्रोग्रेस बार और ये सब, लेकिन अब इस फीडबैक के आने के बाद से क्या होता है कि अगर कोई भी चीज़ जो डाउनलोड हो रही है या अपलोड हो रही है, तो जैसे एनवीडीए में आप एक साउंड सुनते हैं ना जो मतलब धीरे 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 नीचे से ऊपर की तरफ वो जाती जाती है, मतलब मंद्र से तार सप्तक की तरफ वो जाती है, ऐसा ही ये इस वॉइस का एक काम है, जो जो साउंड फीडबैक वाली ये जो वॉइस टक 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 आती है, तो ये भी नीचे से ऊपर की तरफ होती जाती है, यानी ये साउंड लगातार कोई भी प्रोग्रेस बार चल रही है वहाँ पर ये साउंड चलेगी, ठीक वैसे ही जैसे एनवीडीए में। अब ये भी बात मुझे समझ में नहीं आती कि एनवीडीए में जब ये चलती है तो कुछ लोगों को पसंद आती है, लेकिन टॉकबैक में वही चीज़ हो रही है तो लोगों को पसंद नहीं है, मिर्ची लग रही है, पता नहीं क्या बात है। खैर <clears throat> कोई बात नहीं।
Speech sound sound feedback volume. Sound feedback on. Switch.
तो आ, इसका ऑल्टरनेटिव और बताएंगे कि साउंड फीडबैक आप आ, कौन सा यूज़ कर सकते हैं, तो वो भी मैं आज के इस वीडियो में कोशिश करूँगा अगर टाइम मिल गया तो बताने का।
6 of 25. Sound feedback volume. Match speech volume.
ये वॉल्यूम वगैरह ये सब पहले वाला ही फंक्शन है, कोई बड़ी बात नहीं है।
7 of 25. Audio ducking. Decrease other audio volume while speaking.
ये भी पहले वाला ही है ऑडियो डकिंग, यानी इसका काम वही मैं बता दूं कि जब आप म्यूज़िक वगैरह सुन रहे हो और बीच में टॉकबैक चलाना चाहें तो म्यूज़िक हल्का सा धीरे हो जाएगा और टॉकबैक को आप सुन पाएंगे।
On. Switch. 8 of 25. Vibration feedback. Off.
अब ये vibration feedback मैंने तो ऑफ कर रखा है, मुझे पसंद नहीं है।
Switch. 9 of 25. Controls. Heading. 10 of 25.
Control वाली हेडिंग आ गई।
Customize gestures. 11 of 25.
Customise gesture, इसमें जाते हैं ज़रा क्या क्या कस्टमाइज़ किया है, मतलब कुछ जेस्चर्स ऐसे हैं जिनको बदला गया है या कुछ उनमें परिवर्तन किया गया है।
Customize gestures. Navigate up. Button. Out of list.
तो
Reset gesture settings. 1 of 55. And list.
पहला है Reset gesture setting, अच्छी बात है, रीसेट कर सकते हैं, यानी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं।
55 items. One finger.
Heading 2 of 55.
अब इसमें पहला है वन फिंगर, एक फिंगर से क्या क्या हो रहा है।
Swipe up. Previous setting for reading menu item 3 of 55.
reading menu का जो स्वाइप अप करेंगे तो उसकी प्रीवियस सेटिंग पे जाएँगे आप एक फिंगर से।
Swipe down. Next setting for reading menu item 4 of 55.
side इसको ही डाउन कर देंगे तो उसका उल्टा हो जाएगा, रीडिंग मेन्यू के नेक्स्ट सेटिंग में चले जाएँगे आप।
Swipe left. Previous item 5 of 55.
swipe left और राइट में तो वही है, प्रीवियस आइटम नेक्स्ट आइटम, चाहे आप कुछ भी हो, कैरेक्टर में हो, वर्ड में हो, पैराग्राफ में हो, किसी में भी हो।
Swipe right. Next item 6 of 55. One finger back and forth. Heading 7 of 55.
अब एक फिंगर को आगे पीछे करने से क्या होगा,
Swipe up then down. Previous item and reading menu 8 of 55.
swipe Up then down, ठीक है।
One finger swipe up then down. Previous item and reading menu 8 of 55.
अच्छा, previous item and reading menu, swipe up और and down,
Swipe down then up. Next item and reading menu 9 of 55.
इसका उल्टा कर दो स्वाइप डाउन एंड अप में।
Swipe left then right. Scroll back 10 of 55.
अच्छा, swipe left then right,
Swipe down then swipe left then right. Scroll back 10 of 55.
swipe swipe left then right, scroll back,
Swipe right then left. One finger head. One swipe up then down. Previous item. Swipe down then up. Swipe left then right. Swipe right then left. Scroll forward. 11 of 55.
वही बैक फॉरवर्ड के लिए
One finger angle. Heading 12 of 55.
one finger angle,
Swipe up then left. Home. 13 of 55.
swipe up then left, ये आ जाएगा आपका home.
Swipe up then right. Open talkback menu.
अब ये देखिए स्वाइप अप then right, यानी जिससे लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू खुलता था, अब ये talk back menu,
14 of 55. Swipe down then left. Back. 15 of 55.
swipe down then left back,
Swipe down then right. Open talkback menu.
वही डबल डबल है, यहाँ पर भी टॉक बैक मेन्यू खुल रहा है।
16 of 55. Swipe left then up. Recents. 17 of 55.
ये रिसेंट्स खोलना, swipe left then up.
Swipe left then down. Open screen search. 8. Swipe right then up. Start voice command. 19 of 55.
अच्छा, ये एक अच्छी चीज़ है,
Swipe, swipe right then up. Start voice command. Swipe, swipe right then up. Start voice command. 19 of 55.
swipe right then up, इसमें आप वॉइस कमांड को ओपन कर सकते हैं, ये अच्छी बात है।
Swipe right then down. Notifications. 20 of 55.
Swipe right then now notification, ये तो मैंने फिंगरप्रिंट में कर रखा है तो कोई दिक्कत है ही नहीं।
Two fingers. Heading.
हाँ, अब देखिए वन फिंगर हेडिंग क्यों दिया इन्होंने, क्योंकि यहाँ पे वन फिंगर भी है, टू फिंगर भी है, थ्री फिंगर भी है, और देखते हैं आगे कहीं फोर फिंगर नहीं डाल दिया हो।
21 of 55.
<laughs> टू फिंगर में देखते हैं क्या क्या है। हाँ,
Tap with two fingers. Pause or resume speech. 22 of 55.
दो फिंगर से आप टैप करेंगे तो जो कुछ बोल रहा है वो रुक जाएगा, मतलब जैसे कंप्यूटर में control कंट्रोल का काम है।
Swipe down then left. Swipe left then up. Swipe left, swipe right, swipe right. Two tap with two, two fingers. Heading 21. Tap with two fingers. Pause or resume. Double tap with two fingers. Player pause media. 23 of 55.
अच्छा, दो फिंगर से डबल टैप करेंगे कहीं भी तो मीडिया प्ले या पॉज हो जाएगा।
Double tap and hold with two fingers. Start or end selection mode. 24 of 55.
selection mode को स्टार्ट और एंड करने के लिए दो फिंगर से डबल टैप करके लॉन्ग प्रेस करें।
Double double tap and hold with two fingers. Start or end selection mode. Triple tap and hold with two fingers. Turn talkback sound on or off. 25 of 50. Double tap and hold with two fingers. Start or end selection mode. Triple tap and hold with two fingers. Turn talkback sound on or off.
Triple tap and hold,
25 of 55. Double triple tap and hold with two fingers. Turn talkback sound on or off.
talk back sound को ऑन या ऑफ कर सकते हैं आप।
25 of 55. Triple tap with two fingers. Read from next item. 26 of 55.
Triple tap,
Triple triple tap with two fingers. Read from next item. 26 of 55.
next item से रीड करना हो तो ट्रिपल टैप करना है आपको।
Swipe up with two fingers. Scroll up. Disabled. Triple swipe up with two fingers. Scroll up. Disabled. 27 of 55.
Swipe up with two fingers, scroll up.
Swipe down with two fingers. Scroll down. Disabled.
ये डिसेबल्ड क्यों बता रहा है पता नहीं।
28 of 55. Swipe left with two fingers. Scroll left. Disabled. Swipe right with two fingers. Scroll right. Di- three fingers. Heading.
अब यहाँ पर बीच में थ्री फिंगर दे दिया, वापस से थ्री फिंगर हेडिंग आई है।
31 of 55. Tap with three fingers. Open talkback menu. 32 of 55.
अच्छा, तीन फिंगर से टैप करने पर, अच्छा ये बीच में वो था, Okay sorry,
Three finger. Swipe right. Swipe left. Swipe down with two fingers. Swipe up with two fingers. Triple tap with two fingers. Read from next item.
हाँ मतलब दो फिंगर से तीन बार टैप करना है आपको, तो ये आपको
26 of 55. Triple, triple tap with two fingers. Read from next item.
Next item से रीड करेगा।
26. Triple tap and hold with two fingers. Turn talkback sound on or off.
अच्छा, ट्रिपल टैप, तीन बार टैप करके होल्ड करना है, तब आप टॉक बैक को ऑन या ऑफ कर पाएंगे।
25 of 55.
Okay चलिए अब तीन फिंगर से देखते हैं।
Triple swipe, swipe, swipe left with two, swipe right, three fingers. Head, tap with three fingers. Open talkback menu. 32 of 55.
चलिए तीन फिंगर से टैप करते ही आपका टॉक बैक मेन्यू खुल जाएगा।
Touch and hold with three fingers. Open screen search. 33 of 55.
ये स्क्रीन सर्च के लिए है, तीन फिंगर से touch and hold.
Double tap with three fingers. Copy. 34 of 55.
अच्छा, तीन फिंगर से आप डबल टैप करेंगे तो कॉपी हो जाएगा। ये एक अच्छा फीचर है, हालांकि वही बात है, आप तीन तीन उंगलियां कौन ध्यान रखे इतना।
Touch and double tap with three fingers. Copy. 34 of 55. Double tap and hold with three fingers. Cut. 35 of 55.
और इसी को होल्ड कर दोगे ट्रिपल टैप, मतलब तीन फिंगर से डबल टैप करके, तो वो कट हो जाएगा।
Triple tap with three fingers. Paste. 36 of 55.
तीन फिंगर से तीन बार टैप करेंगे आप तो वो पेस्ट हो जाएगा। शाबाश।
Triple tap and hold with three Fingers. Select all. 37 of 55.
सारा कुछ सिलेक्ट करने के लिए ट्रिपल टैप करके उसको होल्ड करो आप तीन फिंगर से।
Triple, triple tap and hold with three fingers. Select all. 37 of 55.
हमारे ब्लाइंड accessibility कीबोर्ड में तो वैसे ही मिल जाता है select all.
Swipe up with three fingers. Previous item in reading menu. 38 up. Swipe down with three fingers. Next item in reading menu. 39. Swipe left with three fingers. Previous item in reading menu. 40 of 55.
ये सब पहले आ चुकी है इसलिए मैं आपको रिपीट करके नहीं बता रहा हूँ।
Swipe right with three fingers. Next item in four fingers. Heading 42 of 55.
हाँ आ गई भाई चार फिंगर।
Tap with four fingers. Gesture pad. 43 of 55.
जेस्चर पैड खोलना हो तो चार फिंगर फिंगर से टैप करें।
Double tap with four fingers. No action. 44 of 55.
डबल नो एक्शन है, मतलब सेट कर सकते हो।
Double tap and hold with four fingers. Pass through next gesture. 45 of 50. Triple tap with four fingers. No action. F- swipe up with four fingers. No action. Swipe down with four fingers.
सब में नो एक्शन है इसलिए मैं बोल नहीं रहा हूँ।
No action. 48 of swipe left with four fingers. No action. 49 of 55.
मेरे को हंड्रेड रुपीज़ के खुले खुले पैसे दो।
पड़े मेरी जेब पैंट की जेब में।
Swipe right with four fingers. No action. 50 of 55.
ये सब नो एक्शन है।
Fingerprint gestures. Swipe up on fingerprint sensor. Previous item in reading menu. 52 of 55.
अब ये तो भाई इन्होंने फिंगरप्रिंट के दिए हैं, लेकिन ये मेरे तो ऑप्शन मिला ही नहीं कि कहाँ से ऑन ऑफ करूँ। मतलब फिंगरप्रिंट में आप इसको स्वाइप अप डाउन ये वो करोगे तो ये हो जाएगा।
Finger swipe up on fingerprint sensor. Previous item and read. Swipe down on finger. Swipe left on fingerprint sensor. No. Swipe right on fingerprint sensor. Edge panels out of list.
चलिए बाहर आते हैं यहाँ से।
Back.
ये कुल मिला के बड़ा इम्पोर्टेंट था कि तीन फिंगर चार फिंगर पे आप भी कुछ भी जहाँ पे नो एक्शन बोल रहा है ना, वहाँ आप अपनी तरफ से कुछ भी सेट कर सकते हो।
Talkback settings. Customize gestures. 11 of 25. And list. 25 items. Audio ducking. Decrease can customize gestures. Customize menus. 12 of 25.
कस्टमाइज मेन्यूज़ में क्या है देखते हैं ज़रा।
Customize menus. Navigate up. Button. Out of. Customize. Customize talkback. You customize talkback menu. To use the talkback menu, tap the screen with three fingers. You can also swipe up then right. Customize reading menu. To use the reading menu, swipe edge panels out of back.
चलो कुल मिला के जेस्चर्स में क्या क्या है वही बता। हाँ
Sound feed audio ducking. Vi controls, heading audio ducking, decrease other can customize gestures, 11 of 25.
फ़ोन नहीं डाली।
तो आगे बताते हैं आपको।
Vibration fee audio duck cus- customize customize gestures customize menus help and feedback heading 13 talkback tutorial 14 of 25 open talkback in the Galaxy Store 15 of 25.
Help and feedback, talkback tutorial. हाँ इसको बोलते हैं गैलेक्सी स्टोर। ये देखिए पहले ये आता था open TalkBack in Google Play Store, अभी आ रहा है गैलेक्सी स्टोर।
Talkback. Developer settings.
तो ये काफ़ी कुछ मतलब बदलाव हैं दोस्तों, जो कि आप लोग समझ रहे होंगे।
22 of 25.
इनको देखने से आपको स्थिति ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। इसीलिए बहुत ज़्यादा मैंने इस पर ज़ोर नहीं दिया। लेकिन अभी कुछ एक बार रह गए हैं दो चार, वो और बता देता हूँ आपको।
तो दो सौ नहीं सौ सौ चाहिए। खुले।
तो बड़ी समस्याएँ हैं बीच बीच में बहुत सारे काम आ जाते हैं। आप लोग समझ रहे होंगे कि टाइम ज़्यादा वेस्ट होना है और टाइम किसी के पास है भी नहीं, ये भी कारण है दोस्तों कि अब मेरा तरीका था थोड़ा ज़्यादा डिटेल में समझाने का और डिटेल के चक्कर में हो ये रहा था कि चीज़ें लंबी हो रही हैं।
एक और।
तो ऐसे में मुझे लगा भाई पता नहीं कौन सुनेगा कौन नहीं सुनेगा। अभी भी देखो आपको काफ़ी भक्ति संगीत सुनाई दे रहा होगा। तो <clears throat> हाँ, अब देखते हैं आगे।
Single single tap keyboard single tap custom focus indicator. Adva- open talkback in the Galaxy Store.
Open TalkBack in the Galaxy store हो गया।
15 of 25. Advanced heading 16 of 25.
अब एडवांस हेडिंग आ रही है।
Focus indicator 17 of 25.
फोकस इंडिकेटर में देखें जरा क्या क्या है।
Focus indicator. Not not check not color thick borders off switch 2 of 9.
अच्छा देखिए एक तो है
Focus indicator out of list. Thick borders off switch 2 of 9 in list 9 items.
ये है थिक borders off है,
Color heading not checked red radio button 4 of 9.
पता नहीं कलर वलर सेट करने का ऑप्शन है कुलना के।
Not checked orange not checked yellow r- not checked green checked blue radio button not checked gray red edge panels out of list edge panel back talkback set single tap single tap s- custom labels focus indicator 17 of 25 custom labels 18 of 25 manage custom export custom import custom there are currently no back talkback settings.
चलो ये मेरे बहुत ज़्यादा काम का है नहीं, इसलिए मैं ज़्यादा माथा पच्ची नहीं करूँगा। Focus indicator custom labels, इसमें क्या है देख लेते हैं। चलो ये तो आपको सेट करने के लिए है चीज़ें।
Focus single tap back custom labels 18 of single tap activation experimental tap on currently focused item to activate off switch 19 of 25
हाँ, ये एक फीचर पहले भी हुआ करता था कि भाई अगर आपको एक बार टैप करके ही कुछ चीज़ें ओपन करनी हो, लेकिन हमारे सैमसंग में तो एलोकेंट्स के साथ डबल टैप ही ओपन नहीं हो रहा है, तो एक बार का क्या करेंगे, इसलिए छोड़ देते हैं। कुल मिला के आप चीज़ों को एक इसको ऑन कर देंगे तो एक बार में भी ओपन कर सकते हैं।
Focus in the cus single tap activate single tap typing off switch 20 of 25
single tap typing, ये एक अच्छी बात है इन्होंने, चाहे आपका डायल पैड हो फ़ोन बुक में, आ, मतलब फ़ोन वाले ऐप में, और या फिर कहीं भी आपका पासवर्ड वगैरह हो। आप इसको चाहें तो एक बार में सिंगल टैप पर ऑन कर सकते हैं या फिर डबल टैप पर।
Single tap, single tap, single tap, activate, cus, sing, single tap, keyboard shortcuts.
तो मैंने ऑफ़ कर रखा है, यानी डबल टैप पर है अभी वो।
Sing, single, single tap typing, off, keyboard shortcuts.
कीबोर्ड शॉर्टकट अगर आप एक्सटर्नल कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो Developer-
21 of 25, developer settings, 20 privacy, legal and private. The legal privacy policy, terms of back, button.
ये सब तो चीज़ें चलो कुछ काम की नहीं, बैक आ जाते हैं।
Chrome tab my files, B, 1 no pay Sam home, button.
और
F, battery 8, 7:34 p.m.
टाइम भी अभी करीबन चालीस एक मिनट हो गया है। आ, एक चीज़ जो आ, मैं बताना चाह रहा था आपको कि इसी में मर्ज कर देते हैं उसको अपन आज, वो ये है कि आ, जो ये जो आपको अगर पसंद नहीं है, मान लो
7:35 p.m. Home, button, navigation bar.
टॉक बैक की जो आवाज़ है वो पसंद नहीं है, तो एक ऐप है उसका नाम है ऑडेक्स, और ये हमारे एक दृष्टिबाधित साथी ने बनाया था बहुत पहले, आकाश शायद नाम है उनका। तो मैं एक बार टॉक बैक मेन्यू खोल रहा हूँ और
Talkback, me- show talkback settings.
टॉक बैक सेटिंग में गए,
Talkback, verbose speak password, sound, sound, sound feedback, on, off.
साउंड फीडबैक को ऑफ कर दिया, ठीक है।
Back.
तो अब इसको ऑफ करने के बाद में आप उसमें जाएंगे, व्हाट्सअप वॉइस वॉइस मैसेज करेंगे तो आपको आवाज़ नहीं आएगी।
One UI home. Skype, apps, out of pager.
लेकिन अब मुझे, मैंने कहा ना कि साउंड फीडबैक चाहिए, तो मैं ऑडेक्स में जाता हूँ।
My Skype camera, out of app screen, page 1 of Auto Arogya Setu, Auto TT Arizona Audio Lab, Audex, Arkansas Audex.
ऑडेक्स में गया,
Welcome to Audex.
ये एक इसने बोला welcome to Audex.
Audex. More options. Law suspend Audex law by Audex is audible by launch accessibility settings to enable Audex button.
यहीं पर ऑडेक्स में एक आपको ऑप्शन दिया है कि लॉन्च accessibility सेटिंग, ताकि अगर आप ऑडेक्स को यूज़ करना चाहें तो उसमें वहाँ जाके ऑन करना पड़ेगा, जैसे हम टॉक बैक को ऑन करते थे।
Audex version 5 law by choosing more Audex by launch access suspend Audex launch accessibility setting accessibility At installed about advanced setting installed service installed accessibility met Audex off Audex nav off Audex Allow, use use to allow button use allow button Audex on Audex shortcut switch back but installed serve so skip ad switch access back accessibility hearing and inter is talk back recommended for you talk back Audex launch suspend all by choosing more launch accessibility settings to enable Audex button.
चलो इसको लॉन्च कर देते हैं। इंस्टॉल सर्विसेज में ही मिलेगा ये। ऑडेक्स ऑफ बोला इसने, इसमें जाते हैं। अब इसको ऑन किया मैंने, अब ये अलाउ और डिनाई, तो अलाउ कर देंगे, ये कर दिया हमने अलाउ। बैक जाएंगे, एक बार वापस चेक करता हूँ।
Accessibility. Installed services.
On हुआ कि नहीं?
Audex. Off. Installed services.
हाँ मैंने कहा ना ऑडेक्स ऑन ही नहीं हुआ अभी तो।
Select this. Common Audex. Off.
तभी तो।
Audex. Audex. Comma off. Switch. Allow Audex. Use to allow. Button. Audex is now ready.
हम्म अब हुआ है ऑन।
Audex.
अब Audex is now ready.
Audex. Comma on. Back. Installed service.
ये देखिए, आपको साउंड फीडबैक सुनाई दे रहा होगा।
Back. Accessible. Installed ser advanced interact hearing visibility talk back.
पहले मैं ऑडेक्स की ही बात बता दूं।
Free of visibility and back. Audex. Launch access.
और इस ऑडेक्स में क्या है, आपको बेसिकली साउंड फीडबैक्स दिए हुए हैं।
Audex version 5.8.9.
हालांकि एक फीचर इसमें और भी हुआ करता था जिसकी अब इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि वो फंक्शन तो टॉकबैक में ही आ गया है। और वो ये था कि जो भी बटन अनलेबल्ड होते थे उनको ये ऑटोमेटिक लेबल कर दिया करता था। बहुत अच्छा फीचर था ये, लेकिन इसको समझा टॉकबैक वालों ने।
By launching suspend Audex. Switch. Launch it by choosing Audex as audible access. By Audex version 5.8. Point, Edge panel. Audex. Audex. More options. Pop up with so Audex. Join Audex volume settings. Join Audex support Audex. What's new? Visit Audex on Play Store.
मैं इसका आपको link description box में दे दूंगा, don't worry Audex का,
Contributors list. Visit what's new in Audex. Visit and reset Audex settings to factory default.
ठीक है, इसका मैं लिंक आपको दे दूंगा। अब हम जा रहे हैं ऑडेक्स ऐप के अंदर हैं और हम सेट मोर में जाएंगे।
Back. Audex. More options. Audex. More options. Button.
Right hand side में सबसे ऊपर ही ऊपर टॉप कॉर्नर में राइट हैंड साइड में मोर ऑप्शन है, मोर में गए ताकि आपको मैं ये बता सकूँ ना कि इसमें साउंड्स कौन कौन सी हैं।
Pop up window. Audex settings. Enlist. Audex. Audex settings.
सबसे ऊपर ऑप्शन है ऑडेक्स सेटिंग, इसमें गए।
Audex settings. Navigate up. Event settings. Set volume settings. Set volume for event sounds.
पहला है Volume setting,
Button. Event use smart event settings. Set the event use disable audio event settings.
Event setting,
Use smart labeling system. SLS switch.
ये यूज स्मार्ट लेबलिंग सिस्टम, यही था वो जिस फंक्शन की अभी मैं बात कर रहा था।
Disable auto haptic feed. Disable audible feedback. Hap haptic and auto reset all Audex haptic and audible feedback when Audex starts. Switch. Reset all Audex settings.
चलिए अब इसमें जो काम की चीज़ है हमारे फ़िलहाल वो है
Button. Volume setting event settings. Set the events for Audex should respond.
Event setting. Event setting में गए हम।
Selected sound scheme is voiceover. Event settings.
अब इसमें अलग अलग साउंड स्कीम्स हैं, जैसे आपने देखा होगा विंडो में भी होती है ना,
Navigate up. Button. Play touch sound. Play click sound. Button. Event current sound scheme colon voiceover. Drop down list.
current sound scheme voice over. Voice over आपका ये आईफोन में जो होता है,
Pop up window.
यानी एक तरह से आईफोन का फील ले सकते हैं आप साउंड स्कीम में, स्कीम में।
Checked. Voiceover.
Voice over, Innovex,
Innovex. Edge panels. Innovex. Checked. Voiceover. Talkback.
talkback, classic talkback, shared, custom.
Classic talkback. Shared. Custom.
ये शेयर्ड और कस्टम तो आप अगर कोई चाहते हैं दूसरा कोई साउंड स्कीम तो ठीक है।
Edge panels. Out of list. Edge panels.
तो मैंने वॉइस ओवर कर रखा है।
Back.
अब वॉइस ओवर तो मैंने कर दिया।
Event settings.
अब यहाँ पे नीचे सेटिंग्स दी हुई हैं कि भाई जैसे आ,
Current. Play click sound. Button. Play click sound. Click event. Current event settings.
Current sound scheme. Click event. Switch.
Click event को मैंने ऑन कर रखा है। क्लिक इवेंट में ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया है एक तरफ, और एक तरफ आपको क्लिक इवेंट में साउंड कौन सी है, देखिए प्ले ये वाली, ठीक है।
Play click sound. Button.
कोई भी क्लिक करेंगे तो ये आवाज़ आएगी, यही आती है वॉइस ओवर में।
Play touch sound. Play touch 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 of click event. Switch. Play click sound. Play touch sound.
अब टच साउंड ये वाली, कुछ भी टच करेंगे तो आप
Button. Play touch clear sound.
Touch clear,
Play focus interactive.
Focus,
Play focus non-interact. Play play scroll play long press sound.
ये प्ले लॉन्ग प्रेस साउंड, बड़ी धीरे से आवाज़ आ रही होगी आपको मेरे ख्याल में, लेकिन अब शायद वॉल्यूम अभी इतना ही है इसका, इसको और ज़्यादा वॉल्यूम तो मैं नहीं कर पा रहा हूँ।
Play focus non-interactive. Play long press sound. But play click sound. But play win play charger plug sound. Button.
Charger plug sound और सारी साउंड है इसमें।
Charger on play charger on
मैं एक बार इसकी वॉल्यूम कोशिश करता हूँ बढ़ाने की,
back but odd this events volume settings set volumes not checked.
तो
40 of media not not checked not checked. 10 of media volume radio not not not, not checked. Match media volume radio button not checked. 90 of media volume checked. Audex settings. Reset all Audex odd disable event volume set the income a shock the incoming a shock incoming call. Send message. Edge pan. Send me- decline. But
ये वॉल्यूम के हिसाब से है,
odd disuse reset all Audex settings. But haptic and odd event set volume setting volume not check check not checked.
तो
Match media volume checked. Odd this event settings Audex priority.
मीडिया वॉल्यूम पे ही करेंगे हम। मैं आपको बताता हूँ,
Volume settings set volume for event event setting.
इवेंट सेटिंग को चेंज करूँगा ना अभी मैं, अब
Selected sound scheme. Play click sound button. Of current sound scheme.
ये साउंड स्कीम को चेंज कर रहा हूँ,
Pop up. Talk back. Checked. Innovex. Current sound scheme.
थोड़ी तेज़ हो जाएगी ये वॉइस ये,
Play play long play long press play touch play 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 charger when select gest scroll long focus not play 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 select sound play gesture end sound but play play gesture end sound play select sound
ठीक है। तो ये मैंने इसमें कर दिया आपका,
touch click current sounds event settings current sounds pop up win
मेरे को लेकिन वॉइस ओवर ही चाहिए।
voiceover current sound scheme colon voiceover select back
अब इसको करने के बाद देखते हैं, बैक आ जाते हैं यहाँ से, तो कि हमारा जब व्हाट्सअप में हम कोई वॉइस मैसेज रिकॉर्ड कर रहे हैं तो क्या वहाँ पर कोई किसी तरह की साउंड आती है या नहीं आती है,
Audex back Audex back 1 U sir Arizona screen Arizona back home screen WhatsApp Recording Club P WhatsApp Recording Club WhatsApp Voice note rec.
देखते हैं।
ठीक है, तो
Type of voice note record. Back.
ये एक अच्छी बात है।
Interrupted V recording 7:41 p.m. Recording Club PCT set Recording Club 3 7 4 Recording Club 4 Recording VS Gupta RNSS Eric back
hmm
1 UI Home B F battery 8 7:43 p.m.
तो काफ़ी दोस्तों आज बहुत दिनों के बाद बात हुई आप सबसे और
Apps Apps screen page 1 of 5 Arizona Auto T Arizona Arizona Selected.
काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, लेकिन
Record. 4940. Home. Button.
मतलब मुझे पता है कि टाइम की सबके पास प्रॉब्लम है, आप डबल करके सुनिएगा।
Navigation bar.
और एक बहुत इंटरेस्टिंग सा मैं वर्कशॉप लेकर के आऊँगा बहुत जल्द, जो कि मैंने लगभग चार महीने से ही प्लान कर रखा है उसको, और वो मतलब स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा, या फिर जो मतलब ऑडियो वगैरह बनाना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। तो उसमें मुझे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, वो वही सब चीज़ें हैं जिनका मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ, तो वो बस इंतज़ार कीजिए। और ये आज की जो वर्कशॉप है, मुझे मालूम है इसमें मुश्किल से 10-15 मिनट का ही आपके लिए उपयोगी होगा, लेकिन अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाने के लिए और इस सीरीज़ को रिज्यूम करने के लिए ही आज की इस वर्कशॉप को मैंने तैयार किया है, अदरवाइज़ इसका कोई और ख़ास कारण नहीं था। तो Android 11 में अपडेट करने के बाद कुछ चीज़ें जो ध्यान रखनी है, अपना प्ले स्टोर में जाकर के जितने भी ऐप्स हैं उनको आप, मैं पहले बता चुका हूँ ये सब बातें, उसमें नेविगेशन बार में जाकर के माई ऐप्स में जाकर के अपडेट ज़रूर कर लें, सारे ऐप्स को अपडेट ऑल कर लें। और जहाँ भी कहीं कुछ प्रॉब्लम हो तो फ़ोन को रीस्टार्ट कर लें। बाकी ये बात सही है कि ऐसी कोई अप्रत्याशित दिक्कत वैसे Android 11 में है नहीं, कुछ चीज़ें हैं जिनका आपको आदी होना पड़ेगा। और एक बात मैं खुद से भी कह रहा हूँ और आप सबके लिए भी कह रहा हूँ कि ख़ासकर जो सैमसंग यूज़र्स हैं, भाई एलोकेंट्स की अगर आदत छोड़ दें तो ज़्यादा अच्छा है। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि कोई अच्छा सा टीटीएस मिल जाए तो मैं सैमसंग को आ, मतलब इसको एलोकेंट्स को अलविदा कह दूँगा। और स्मार्ट वॉइस की एक वॉइस है जो डैनियल शायद है, अच्छी है वो वॉइस, लेकिन बस वही है कि आदत नहीं है। और फिर स्मार्ट वॉइस पूरा का पूरा ही मतलब एक तरह से इंटरफेस चेंज है, टीटीएस वगैरह। तो मुझे ऐसी वॉइस चाहिए कि मैं हिंदी के लिए तो नील मेरे लिए ठीक है, और इंग्लिश के लिए कोई ऐसी ही वज़नदार आवाज़ मिल जाए। तो देखते हैं कब होता है। कमेंट्री स्क्रीन रीडर भी मैंने बीच में ट्राई किया, लेकिन कुछ कमियां हैं उसमें भी, तो उस पर भी कभी अगर टाइम मिला तो बात करेंगे। बहरहाल आज के लिए तो हाँ, क्या कहें, इतना ही काफ़ी है। अगर Recording Club का कोई भी प्रयास आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक कर सकते हैं, कुछ तो करें।
Recent select record button. 5230 record button.
और यहाँ तक अगर सुना है इसका मतलब आप हमारी इस वर्कशॉप को या Recording Club को पसंद करते हैं, तो बस इतना थोड़ा सा प्यार आपका बनता है। शेयर कर दें अगर आपको लगे कि भाई किसी नवसीखिए के ये चीज़ें काम आ सकती हों तो। और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिनको आता है उनको जो कहना है कहें, उससे कोई दिक्कत नहीं है। बहरहाल एंजॉय करें और टेक्नोलॉजी को अपना साथी बनाएं और टेक्नोलॉजी के साथ खेलें, टेक्नोलॉजी से लाभ उठाएं। ये टेक्नोलॉजी है जो आपको और हमको आज समाज में आगे ले जाने में मदद कर रही है। तो मिलते हैं फिर किसी और, और Recording Club यूट्यूब चैनल पर बहुत सारी चीज़ें हैं आप लोगों के लिए। अगर आप अ, मतलब विवाह के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या वैवाहिक संबंधों के बारे में या विवाह में आने वाली परेशानियों को लेकर के, तो हमरा ही है, मैट्रिमोनियल मीट है अगर आप अपने लिए भी अगर जीवन साथी ढूंढ रहे हैं तो। इसके अलावा बाकी आप लोग देखिएगा, बहुत कुछ मिलेगा आपको ऐसा। धन्यवाद।
2 Z 4 selected. 17 record button.